नमस्कार, SILK TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ सत्यम। आइए करते हैं खबरों की शुरुआत। सबसे पहले नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। naugachiya में प्रतिमा विसर्जन करने आए दो युवकों की कोशी में डूबकर हुई मौत, घर में मचा कोहराम। स्वतंत्रता दिवस की तैयारी को लेकर एस एस पी ने परेड पूर्वाभ्यास का किया निरीक्षण, डी एम करेंगे झंडोत्तोलन। Bhagalpur में विवाहिता का संदिग्ध अवस्था में शव हुआ बरामद, मृतका के परिजनों ने ससुराल वालों पर लगाया हत्या का आरोप। कोरोना के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए डी एम ने कंटेनमेंट जोन का लिया जायजा, लोगों से बेवजह बाहर नहीं निकलने की की अपील। और जिले में लगातार जारी है कोरोना का कहर, एक साथ मिले छियासठ नए पॉजिटिव मरीज, आंकड़ा पहुंचा पैंतालीस सौ के पार। अब समाचार विस्तार से। पुलिस जिला naugachiya के कदवा ओ पी में कृष्ण जन्माष्टमी के अवसर पर स्थापित की गई प्रतिमा विसर्जन के दौरान दो युवकों की कोशी नदी में डूबने से मौत हो गई। मृतक दोनों युवकों की पहचान बोड़वा टोला निवासी छुथरू मंडल के अठारह वर्षीय पुत्र शैलेश कुमार और कपिलदेव सिंह के इक्कीस वर्षीय पुत्र सोनू कुमार के रूप में हुई है। घटना की सूचना मिलते ही कदवा ओ पी पुलिस गोताखोरों के साथ मौके पर पहुंची और काफी तलाश करने के बाद शव को नदी से बाहर निकाला। इस दौरान घटनास्थल पर काफी संख्या में ग्रामीणों की भीड़ जुट गई। फिलहाल पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। इधर मृतक के घर में कोहराम मच गया है। Bhagalpur के सैंडिस कंपाउंड मैदान में हर वर्ष की भांति स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर होने वाले परेड का अभ्यास पुलिस कर्मियों के द्वारा किया गया। जिलाधिकारी प्रणब कुमार, एस एस पी आशीष भारती एवं एस डी एम समेत कई वरीय पदाधिकारियों के नेतृत्व में पुलिस के जवानों ने परेड का अभ्यास किया। बता दें कि सैंडिस कंपाउंड मैदान में डी एम प्रणब कुमार स्वतंत्रता दिवस के दिन राष्ट्रीय ध्वज का झंडोत्तोलन करेंगे, जिसको लेकर गुरुवार को डी एम एवं सीनियर एस पी ने सैंडिस कंपाउंड में होने वाले झंडोत्तोलन कार्यक्रम का जायजा लिया। इस दौरान एस एस पी आशीष भारती ने परेड का निरीक्षण कर परेड में कुछ खामियां बताई और उसे दुरुस्त करने का निर्देश दिया। साथ ही कोरोना वायरस के खतरे को देखते हुए डी एम प्रणब कुमार ने लोगों से बेवजह नहीं घूमने की अपील की। Bhagalpur के मधुसूदनपुर इलाके के बड़ी दिग्गी गांव में एक विवाहिता का फंदे से झूलता शव संदिग्ध अवस्था में बरामद हुआ है, जिसके बाद ग्रामीणों द्वारा घटना की सूचना मृतका के परिजनों को दी गई। सूचना मिलते ही मौके पर पहुंची अलीगंज गंगटी निवासी मृतका की मां नीलम देवी ने महिला के पति एवं ससुराल वालों पर बेटी की हत्या करने का आरोप लगाया। साथ ही मृतका की मां ने बताया कि तीन साल पूर्व बड़ी दिग्घी निवासी अशोक यादव के पुत्र सोनू यादव से उसकी बेटी की शादी हुई थी। पिछले छह महीने से ये लोग ससुराल के पास ही टीन की मकान में अपने दो बच्चों के साथ रहते थे।
शादी के बाद से ही उनकी बेटी को ससुराल में दहेज के लिए प्रताड़ित किया जाता था। बता दें कि मृतका के पिता ने पति सहित ससुराल वालों पर महिला को मारकर शव को फंदे से लटका देने का आरोप लगाया है। इधर घटना के बाद से ही पति सहित ससुराल के सभी सदस्य फरार बताए जा रहे हैं। वहीं घटना की सूचना मिलते ही मधुसूदनपुर ओ पी के ए एस आई अनमोल राम पुलिस बल के साथ घटनास्थल पर पहुंचे और शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। साथ ही पुलिस द्वारा मृतका के परिजनों के बयान पर प्राथमिकी दर्ज कर मामले की तफ्तीश की जा रही है।
हमरो बेटी से पाँच लाख टका मांग करे रहे, पाँच लाख मांग करै छलै नी, कहलकै कि हमरो भाय अपन कहाँ देतौ पाँच लाख देलै छै, कहाँ देतौ तोरा पाँच लाख टका ले, कहाँ देतौ तोरा। मारपीट रोज करै रही। ओकरो सास ससुर दियोर गोतनी, गोतनी नहि छै, ओकरो सास ससुरन ननदन ननदोसी सब ने।
तीन साल मेरी बहन का शादी हुआ था सर, ये लोग पैसा का डिमांड कर रहा था सर, बार बार यही यही लोग धमकी दे रहा था सर।
कौन?
इसका अशोक यादव, उसका पूरा फैमिली, अशोक यादव का पूरा फैमिली, यही लोग बार बार बर्दाश्त।
हम्म
हम लोग रक्षाबंधन में हम और भैया समझाने के लिए इसको आए हैं यहाँ सर, बोला कि ठीक है ऐसा ना होगा सर, देखिए आप क्या वारदात कर दिया है सर, फांसी लगा के मार दिया सब, भाग गया घर से।
हम्म क्या कर दिया?
bhalapur में लगातार बढ़ रहे कोरोना मरीजों को लेकर जिला प्रशासन के अधिकारियों ने कंटेनमेंट जोन का जायजा लिया। D M Pranab Kumar, senior S P Ashish Bharti समेत प्रशासनिक और पुलिस अधिकारियों ने शहर में बने विभिन्न कंटेनमेंट जोन का जायजा लिया। जिला प्रशासन के अधिकारियों ने तिलका मांझी चौक, खंजरपुर, लालबाग चौक, सराय सहित कई स्थानों पर बने कंटेनमेंट जोन का निरीक्षण करते हुए संबंधित अधिकारियों को आवश्यक दिशा निर्देश दिए।
इसी के परिप्रेक्ष्य में आज पूरे जिले में सौ परसेंट कंटेनमेंट जोन का निरीक्षण करने के लिए टीम बनाई गई है, जिसमें कि डी एम एस पी के द्वारा भी संयुक्त रूप से आज भ्रमण किया गया है और किया जा रहा है। इसके अतिरिक्त जिले में हर एक जगह, चाहे वो naugachiya अनुमंडल हो या kahalgaon अनुमंडल हो, S D O, S D P O और अन्य सक्षम पदाधिकारी निरीक्षण कर रहे हैं। कमिश्नर डी आई जी के द्वारा भी निरीक्षण किया जा रहा है, सभी के द्वारा किया जा रहा है। तो इसका उद्देश्य यह है कि कंटेनमेंट जोन चौदह दिनों के लिए अभी प्रभावी किया गया है, ताकि कंटेनमेंट जोन में यदि कोई भी एक केस पाया गया है तो वहाँ से दूसरी जगह नहीं फैले, क्योंकि आई सी एम आर का यह कहना है कि जहाँ पे एक व्यक्ति यदि कोरोना से इन्फेक्टेड है वहाँ आसपास होने की संभावना रहती है।
शहर में कोरोना का कहर थमने का नाम नहीं ले रहा है। दिन प्रतिदिन कोरोना के मरीजों में बेतहाशा वृद्धि हो रही है। गुरुवार को आई ताजा रिपोर्ट के अनुसार जिले में छियासठ नए कोरोना संक्रमित मिले हैं। वहीं पड़ोसी जिला Banka में तेईस, Munger में पचपन, पूर्णिया में एक सौ तीस, खगड़िया में छियासी एवं कटिहार में दो सौ कोरोना संक्रमितों के मिलने की पुष्टि हुई है। वहीं राजधानी पटना से तीन सौ निन्यानवे नए कोरोना संक्रमित मरीज पाए गए हैं। बता दें कि राज्य में गुरुवार को कुल उनचालीस सौ छह कोरोना संक्रमित मिले हैं। इधर जिले में लगातार चल रहा कोरोना संक्रमितों का ग्राफ जिलेवासियों के लिए बड़ी परेशानी बन सकती है। वक्त हो चला एक छोटे से ब्रेक का, मिलते हैं ब्रेक के बाद।
मन की उदासी, नस, सिर दर्द, हिस्टीरिया, पागलपन, मिर्गी, अनिंद्रा, सेक्स रोग एवं नशा जैसे पुरानी शराब, गांजा, भांग, ड्रग्स एवं किसी भी प्रकार के पुराने नशे के इलाज हेतु संपर्क करें भागलपुर स्थित आनंद क्लिनिक, जो consultant neuropsychiatrist, sexologist, de addiction therapist के मशहूर डॉक्टर ऋषि आनंद की देखरेख में किया जाता है। अत्याधुनिक सुविधाओं से लैस इस अस्पताल में ई ई जी, ई सी टी एवं एम बी टी के साथ साथ मरीजों के भर्ती हेतु चौबीस घंटे ए सी, नॉन ए सी, जनरल एवं स्पेशल वार्ड की सुविधाएं उपलब्ध है। आनंद क्लिनिक, लाजपत पार्क, घंटाघर के उत्तर, मोक्षदा स्कूल के समीप, Mashakchak, Bhagalpur, Bihar. Lifeline C T scan and digital X-ray. Doctor Shashikar M D radio diagnosis द्वारा संचालित Lifeline C T scan and digital X-ray में अत्याधुनिक तकनीक से सभी प्रकार के रेडियो डायग्नोसिस की सुविधा पिछले आठ साल से उपलब्ध है। भागलपुर का पहला digital one point five tesla whole body M R I scan, multi slice whole body C T scan, अत्याधुनिक अल्ट्रासाउंड मशीन से two D, three D, four D colour Doppler, ultrasound guided पानी निकालना अथवा प्रेगनेंसी का लेवल वन या लेवल टू की जांच की सुविधा। डिजिटल एक्सरे से सामान्य एक्सरे के साथ साथ I V P, R G U, H S G की जांच। डिजिटल डेंटल एक्सरे से पूरे जबड़े का ओ पी जी। अत्याधुनिक पैथोलॉजी की व्यवस्था, खून, पेशाब आदि जांच के लिए बाहर जाने की जरूरत नहीं। हवादार प्रतीक्षालय एवं शुद्ध पेयजल की व्यवस्था। कोरोना संक्रमण के प्रति सचेत व सुरक्षित व्यवस्था। Lifeline C T scan and digital X-ray का रिपोर्ट सभी बड़े अस्पतालों व डॉक्टरों द्वारा मान्य है। Lifeline C T scan and digital X-ray.
ब्रेक के बाद फिर से आपका स्वागत है। बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। बिहार में पूर्ण शराबबंदी के बावजूद शराब तस्करी का कारोबार थमने का नाम नहीं ले रहा है। नवगछिया पुलिस ने शराब की तस्करी पर लगाम लगाने के लिए तेतरी निवासी विनीत चौधरी के घर छापेमारी की। घर से तलाशी के दौरान छिपाकर रखा गया दो सौ चालीस पॉइंट पाँच लीटर देशी शराब एवं पचपन बोतल बियर बरामद हुआ है। शराब बरामदगी को लेकर नवगछिया थानाध्यक्ष राजकपूर कुशवाहा ने बताया कि मद्य निषेध विभाग पटना को तेतरी पंचायत के विनीत चौधरी के घर से भारी मात्रा में विदेशी शराब की तस्करी करने की सूचना मिली थी, जिसके बाद नवगछिया थाना को विनीत चौधरी के घर छापेमारी करने का निर्देश दिया गया। वहीं पुलिस के आने की भनक लगते ही शराब तस्कर विनीत चौधरी मौके से फरार हो गया। बता दें कि शराब बरामदगी के मामले में विनीत चौधरी के ऊपर मद्य निषेध अधिनियम के तहत प्राथमिकी दर्ज कर ली गई है और पुलिस टीम शराब कारोबारी को गिरफ्तार करने के लिए उसके ठिकानों पर छापेमारी कर रही है। भागलपुर में लगातार कोरोना मरीजों की संख्या में हो रही वृद्धि के बावजूद लोग इसके संक्रमण को हल्के में ले रहे हैं। इंटरमीडिएट में नामांकन की तिथि बढ़ाए जाने के बाद छात्रों की भारी भीड़ कॉलेजों में नामांकन के लिए उमड़ी। टी एन बी कॉलेज के स्टेडियम में इंटरमीडिएट के विभिन्न संकायों में नामांकन की व्यवस्था की गई है, लेकिन कोरोना के बढ़ते संक्रमण के बीच न तो सोशल डिस्टेंसिंग का पालन किया जा रहा है और न ही कतार में लगे छात्र मास्क का उपयोग कर रहे हैं। इतना ही नहीं, नामांकन लेने वाले कर्मचारी भी बिना मास्क का उपयोग किए ही फॉर्म जमा ले रहे हैं। तस्वीर में आप साफ देख सकते हैं कि किस तरह कोरोना काल में सरकारी गाइडलाइंस की धज्जियां उड़ाई जा रही है। बी जे पी सांसद अनंत हेगड़े एक बार फिर से अपने विवादित बयानों के कारण चर्चा में आ गए हैं। इस बार पूर्व मंत्री अनंत हेगड़े ने कर्नाटक के उत्तरा कन्नड़ जिला में एक कार्यक्रम के दौरान बी एस एन एल कर्मियों को देशद्रोही और गद्दार करार दे दिया। अनंत हेगड़े ने यहां तक कह दिया कि बी एस एन एल के अट्ठासी हजार से अधिक कर्मचारियों को निकालकर सरकार बी एस एन एल का निजीकरण करेगी। सांसद के बयान से आहत बी एस एन एल कर्मियों ने गुरुवार को भागलपुर के बी एस एन एल महाप्रबंधक कार्यालय परिसर में विरोध प्रदर्शन किया और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एवं भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जे पी नड्डा से सांसद को अविलंब बर्खास्त करने की मांग की। एन एफ टी यू जिला सचिव सुनील कुमार सिंह के नेतृत्व में बी एस एन एल कर्मियों ने भाजपा सांसद द्वारा गद्दार करार दिए जाने और बी एस एन एल का निजीकरण करने की बात का पुरजोर विरोध करते हुए सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। इस दौरान एस डी एस के कनौजिया, काली प्रसाद यादव, विपिन यादव, जयराम शर्मा, अरशद अली समेत कई बी एस एन एल कर्मी मौजूद थे।
हम लोग अनंत हेगड़े का यह बयान कि बी एस एन एल कर्मचारी गद्दार है, देशद्रोही है, इसका पूरे देश में हम लोग विरोध कर रहे हैं और प्रधानमंत्री से और आपको जे पी नड्डा से आपके माध्यम से यह मांग कर रहे हैं कि उसको बी जे पी से बर्खास्त करो।
अन्यथा हमारा यह आंदोलन उग्र से उग्रतर होते चला जाएगा पूरे देश में। हमको फोर जी का लाइसेंस अभी तक नहीं दिए हो, हम रोज मांग कर रहे हैं, रोज इसके लिए हड़ताल प्रदर्शन कर रहे हैं और हम टू जी थ्री जी पर पानी पिला रहे हैं देश अथी प्राइवेट कंपनी को। हम देश का सेवा करते हैं, जम्मू कश्मीर के बॉर्डर पर, केरल के त्रासदी में हम ही खड़ा रहते हैं, केदारनाथ घाटी में हम ही खड़ा रहते हैं और इसके बाद हमको तुम बोलते हो कि देश का गद्दार है।
भागलपुर खादी और सिल्क के बने राष्ट्रीय ध्वज पटना समेत बिहार के विभिन्न इलाकों में फहराए जाते रहे हैं, लेकिन इस साल भागलपुरी सिल्क और खादी के बने राष्ट्रीय ध्वज की बिक्री पर भी कोरोना एवं लॉकडाउन का प्रतिकूल असर पड़ा है। लाखों के माल तैयार हैं पर बिक्री नहीं हो पा रही है। दूसरे स्थानों से राष्ट्रीय ध्वज के खरीदारी को लेकर ऑर्डर नहीं मिल रहे हैं, जिससे कारोबारी काफी निराश हैं। जबकि अपनी अलग पहचान रखने वाला भागलपुरी सिल्क ग्राहकों के अभाव में अपना अस्तित्व खो रहा है।
बिहार के बहुत सारी संस्थाओं में से, झारखंड से, बंगाल से, नागालैंड से ये झंडा का डिमांड बराबर आते रहा है। इस बार लॉकडाउन के कारण कहीं से भी ऑर्डर नहीं आ सका है और ना आने जाने का साधन है। बिक्री भी यानी पिछले बिक्री से एक तिहाई से भी कम है। जहां बिक्री दस लाख के अप्रोक्सीमेट था, वह बिक्री डेढ़ लाख से दो लाख तक जाएगा मैक्सिमम।
भागलपुर तिलकामांझी विश्वविद्यालय के रविंद्र भवन में राजभवन की ओर से सहायक प्राध्यापकों की निकाली गई रिक्ति मामले में विश्वविद्यालय अतिथि शिक्षक संघ ने बैठक की, जिसमें राजभवन की ओर से सहायक प्राध्यापक पद के लिए निकाली गई रिक्ति मामले में गड़बड़ी पर चर्चा की गई। मुख्य रूप से बिहार की डोमिसाइल नीति लागू नहीं होने और पूर्व में पी एच डी की अभ्यर्थियों को शामिल नहीं हो पाने को लेकर चर्चा की गई और निकाली गई वैकेंसी में गड़बड़ी के खिलाफ आंदोलन चलाने का निर्णय लिया गया।
राजभवन के द्वारा राज्य में होने वाले सहायक प्राध्यापक नियुक्ति के लिए नियमावली जारी कर दी गई है, लेकिन उससे पहले मैं आपको बतलाना चाहूँगा कि ये सभी लोग जान रहे हैं कि बिहार के सभी विश्वविद्यालयों में दो हज़ार से ऊपर अतिथि शिक्षक पूर्व से कार्य कर रहे हैं। तो ये जो नियमावली बनी है उसमें बिहार में पूर्व से कार्य कर रहे अतिथि शिक्षकों के लिए कहीं कोई व्यवस्था नहीं की गई है। इसके साथ साथ न ही बिहार में डोमिसाइल लागू किया गया है। साथ ही साथ यहाँ पर जो लोग काम कर रहे हैं उसमें कई तरह का पेंच फंसाया गया है। जो लोग यहाँ से पी एच डी किए हैं उनके ऊपर भी खतरा मंडरा रहा है कि वो उसमें शामिल हो पाएंगे कि नहीं। तो उन्हीं सारी विषयों पर विचार विमर्श को लेकर के कार्यरत अतिथि शिक्षकों को नियुक्ति में भागीदारी लेकर के उनको सेवा नियमितीकरण को लेकर के हम लोग आज बैठक कर रहे हैं।
kahalgaon अनुमंडल क्षेत्र के विभिन्न क्षेत्रों में बुधवार को श्री कृष्ण जन्मोत्सव काफी धूमधाम से मनाया गया। वहीं चन्नो गांव स्थित श्री राधा कृष्ण मंदिर में वैष्णव मत के अनुसार श्री कृष्ण का जन्मोत्सव मनाया गया। वैश्विक महामारी कोरोना संक्रमण के बीच श्रद्धालुओं की भीड़ लगी रही।
पूजा में उपस्थित आचार्य नयन तिवारी ने बताया कि श्री कृष्ण भारत ही नहीं अपितु विश्व के महान समाज सुधारक हैं। अन्याय, कुपोषण, कुरीति आदि का सर्वप्रथम उन्होंने ही विरोध किया है। इंद्र के स्थान पर गोवर्धन पूजा कराकर प्राकृतिक संरक्षण एवं गौ चराकर पशुपालन सुरक्षा का संदेश दिया था। इंद्र के स्थान पर गोवर्धन पूजा कराकर प्राकृतिक संरक्षण व गौ चराकर पशुधन सुरक्षा का संदेश दिया था। आज के राजनीतिज्ञ को उनसे प्रेरणा ग्रहण कर राष्ट्रोत्थान में भूमिका निभानी चाहिए। मौके पर गिरिराज भास्कर, जयचंद सिंह रघुवंशी, सुरजीत राय, सुभाष यादव, उत्तम चौबे सहित कई कलाकार एवं श्रद्धालु मौजूद थे।
भारत ही नहीं बल्कि विश्व के प्रतिभा के धनी मैया यशोदा के दुलारे गोपालक, गोपिका वल्लभ और हमारे समाज सुधारक श्री कृष्ण का प्रकटोत्सव दिवस है। श्री कृष्ण के जीवन से हमें बहुत कुछ सीखने के लिए मिलती है और सबसे पहले उन्होंने ही अन्याय, कुपोषण का पहला विरोध किया था और सबसे बड़े राजनीतिक के रूप में, कूटनीतिक के रूप में श्री कृष्ण को हम देखते हैं।
और अंत में चलते चलते एक नजर डालते हैं आज की हेडलाइंस पर। naugachiya में प्रतिमा विसर्जन करने आए दो युवकों की कोशी में डूबकर हुई मौत, घर में मचा कोहराम। स्वतंत्रता दिवस की तैयारी को लेकर एस एस पी ने परेड पूर्वाभ्यास का किया निरीक्षण, डी एम करेंगे झंडोत्तोलन। भागलपुर में विवाहिता का संदिग्ध अवस्था में शव हुआ बरामद, मृतका के परिजनों ने ससुराल वालों पर लगाया हत्या का आरोप। कोरोना के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए डी एम ने कंटेनमेंट जोन का लिया जायजा, लोगों से बेवजह बाहर नहीं निकलने की की अपील। और जिले में लगातार जारी है कोरोना का कहर, एक साथ मिले छियासठ नए पॉजिटिव मरीज, आंकड़ा पहुंचा पैंतालीस सौ के पार। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, नमस्कार।